फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ Pizza की रेसिपी, लेकिन ये Pizza बहुत ही अलग तरीके से बनाया हुआ है। इसके लिए हमने कोई डो तैयार नहीं किया है, कोई बेस तैयार नहीं किया है और यीस्ट का भी यूज़ नहीं किया है। तो आज हम बना रहे हैं चीज़ी Pizza पैन केक। अगर आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आती है ना, तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें और वीडियोज़ को लाइक और शेयर भी करें।
Hello friends, welcome to cook eat repeat. मैं रितु गुप्ता आप सभी के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी।
आज का Pizza पैनकेक बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1 कप Maida ली है और उसमें ऐड किया है 1/4 टीस्पून नमक और साथ ही इसमें 1/4 टीस्पून ही हमने डाली है शुगर। अब हम डालेंगे Baking Powder ½ टीस्पून और इसमें हमने यीस्ट का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है और साथ ही लेंगे 2 बड़े चम्मच ऑयल। और अब हम इसके लिए लेंगे 1/4 कप दही, जो कि हमने फ्रेश दही का यूज़ किया है, और लिया है 1 कप दूध। और दूध ये जो हमने यूज़ किया है बहुत ही हल्का सा गर्म है। और ये सब चीज़ें धीरे धीरे हम मिक्स कर लेंगे। दूध को हम थोड़ा थोड़ा करके ही इसके अंदर मिक्स करेंगे ताकि लम्स ना बन जाए। थोड़ा थोड़ा दूध इसमें डालते जाएं और इसको मिक्स करते जाएं और हम आराम से करें ताकि इसमें लम्स ना बने। और अच्छी तरह से इसको सभी चीज़ों को मिलाकर मिक्स कर लेंगे पहले। फिर हम देख लेंगे कि अगर इसमें दूध की और ज़रूरत है तभी हम इसमें दूध को और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि मैं इसमें और 2 बड़े चम्मच दूध डाल रही हूँ। तो यहाँ पर हमने 1 कप और 2 बड़े चम्मच दूध और लिया है। तो अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लें। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी मैं अभी आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ, क्योंकि अभी लम्स बने हुए हैं तो पहले उन्हें अच्छे तरह से हटा लें। देखिए अब बिल्कुल परफेक्ट हो गया है। आप देख सकते हैं इसको इस तरह से, अब कोई लम्स भी नहीं है और बिल्कुल इस तरह से इसे फेंट लेंगे। अब हम 15 से 20 मिनट के लिए इसे ढक कर रख देंगे। अब हमने Pizza पैनकेक बनाने के लिए ये कुछ सब्जियां काटी हैं। ये प्याज ली है लंबाई में कटी हुई, टमाटर लिए हैं जिसके हमने बीज निकाल दिए थे, और शिमला मिर्च लिए हैं जो कि इस तरह से लंबाई में कटी हुई हैं। आप इसमें कॉर्न भी ऐड कर सकते हैं। और ये ली है मोज़रेला चीज़, Pizza के लिए जो चीज़ ली जाती है वही मैंने यहाँ पर यूज़ की है और उसको कद्दूकस कर लिया है। अब 15 से 20 मिनट हो गए हैं तो मैं एक बार चेक कर लेती हूँ। देखिए जो हमने बैटर तैयार किया था उसमें काफ़ी बबल्स आ गए हैं। आप देख सकते हैं, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। तो इस तरह से अगर है तो ये बिल्कुल परफेक्ट है। तो हम इसको एक बार और अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि जो बबल्स हैं वो बिल्कुल ठीक हो जाएं। अब हमने पैन को गरम किया है पैन केक बनाने के लिए और हल्का सा ऑयल से उसे ग्रीस किया है। फिर एक बड़ा चम्मच बैटर को हमने पैन पर डाला है इस तरह से और उसे फैला लिया है।
और गैस का फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे और जो पैन है उसको भी हम बहुत तेज गर्म नहीं करेंगे। तो आप देखेंगे जैसे जैसे हमारा पैनकेक गर्म होगा, सिकेगा नीचे से और उस पर थोड़े थोड़े से बबल्स आने लगेंगे। कुछ होल्स आप देख सकते हैं पैनकेक के ऊपर इस तरह से। तो पैन को आप थोड़ा मूव करके देखें, अगर पैनकेक मूव हो रहा है तो हम फिर उसके बाद उसे पलट लेंगे और हमें बहुत देर तक इसको नहीं सेकना है। तो हम इसे पलट रहे हैं। देखिए इस तरह से बिल्कुल भी कोई स्पॉट इसके ऊपर नहीं है, बिल्कुल बहुत ही हल्का सा सिका है। ये बहुत टेस्टी लगता है, बहुत इजी है, बहुत झटपट तैयार हो जाता है और एक बिल्कुल नई रेसिपी है Pizza पैनकेक। आपने Pizza तो बहुत खाया होगा, लेकिन इस बार बनाइए Pizza पैनकेक। तो अब हम इस पर Pizza सॉस लगा लेते हैं और गैस का फ्लेम हम लो रखेंगे, बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हमें ये पूरा Pizza तैयार करना है। सॉस लगाने के बाद हमने जो कद्दूकस की थी चीज़ को, उसको हम इस पर फैला लेंगे और इसके बाद हम उस पर कटी हुई सब्जियां ऐड कर लेंगे। आप इसमें कोई भी जो भी सब्जी का Pizza आप खाना पसंद करते हैं वो आप डाल सकते हैं। पनीर डाल लें, कॉर्न डाल लें, कुछ भी आप डाल लें। तो यहाँ पर मैंने 3 सब्जियां काटी थी, टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च, तो मैं उसी को फैला रही हूँ। तो इसके बाद हम इस पर थोड़ी सी चीज़ और फैलाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी Pizza है पैनकेक और बहुत ही अलग तरीके का है, इसमें कोई यीस्ट का यूज़ नहीं हुआ है और कोई बेस तैयार नहीं किया है। इसके बाद हम इस पे ऑर्गेनो छिड़क लेंगे, जो हम Pizza में अक्सर यूज़ करते हैं, वही ऑर्गेनो सीजनिंग है। और इसके बाद हम इस पर हल्का सा चिली फ्लेक्स डालेंगे और इसे ढक देंगे जब तक कि चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाती है। और गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे। केवल 1 मिनट में हमारा ये Pizza तैयार हो जाएगा। तो हम 1 मिनट के बाद इसको खोल कर चेक कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर 1 मिनट हो गया है, मैं चेक कर लेती हूँ। चीज़ बिल्कुल बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है, तो हमारा Pizza तैयार हो गया है। देखिए देख सकते हैं पास से कितना अच्छा लग रहा है और बहुत ही सॉफ्ट Pizza हमारा तैयार हुआ है। इसको हम सर्व करने के लिए प्लेट में निकाल लेते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर 2 Pizza तैयार किए हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं। बहुत ही टाइम भी नहीं लगा है, यीस्ट भी नहीं, और हमने कोई इसके लिए डो भी तैयार नहीं किया है, कोई आटा गूंथ के नहीं रखा है, कोई उसमें हमने यीस्ट का यूज़ नहीं किया है। तो देखिए कितना अच्छा क्रीमी सॉफ्ट, बिल्कुल आप देख सकते हैं कितना चीज़ी Pizza हमारा तैयार हुआ है और पैनकेक जिसे आप कभी भी झटपट तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हैं पीछे से भी कितना अच्छे से सिका हुआ है और मैं आपको इसे ऊपर से भी दिखा देती हूँ एक बारी। देखिए इस तरह से इसका टेक्सचर है।
तो ये Pizza पैनकेक बिल्कुल एक नई रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे ज़रूर ट्राई करें और साथ ही मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि मेरी ये बिल्कुल नई Pizza पैनकेक की रेसिपी आपको कैसी लगी। और साथ ही मेरे channel को सब्सक्राइब भी करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर और कमेंट जरूर करें और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ वीडियोस को शेयर भी करें। और फ्रेंड्स साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फिर मिलेंगे इसी तरह की नई और इजी रेसिपी के साथ।